हमें chapter 7 करना है linear equation ठीक है any equation in which highest power of the variable is one is called linear equation a linear equation which has only one variable is called linear equation in one variable तो जिसकी highest power one होती है उसे हम linear equation करते है अगर एक variable हो रहा है तो linear equation one variable करते है दो variable है तो linear equation of two variable कहेंगे तीन है तो linear equation of three variable कहेंगे देखिए एक की variable है linear equation of one variable एक variable है linear equation of one variable ठीक है देखिए यहां पर a, b, c तीन variables ठीक है तो यह आपकी linear equation तो है बट यह आपकी one variable की देखे, ax plus b is equal to c a, b, c यहाँ पर number है x variable है तो यह आपकी linear equation of one variable हो गए ठीक है, आप ऐसे भी देख सकते हो 2x plus y तो यहाँ पर 2 variable है तो यह equation क्या होगए linear equation of two variable हो गए यहाँ पर single single variable है इसलिए linear equation of one variable हो गए अब देखी यह है 2x minus 3 equal 7 यह एक linear equation of one variable हो गए ठीक है, equal sign लगा है इसलिए equality होई यह एक equation है one variable की, जो हमारे right side में है, वो right hand side होई और left में हो, जैसे ही देखी यह हमारे left में है, तो यह left hand side होगी यह हमारे right में है, तो यह right hand side होगी, equal लगा है इसलिए इसको equality होगी अब हम देखेंगे इसके questions कैसे करेंगे देखें पहला question देखेंगे हैं कैसे करेंगे देखेंगे, आपका first question है 3x 3x minus 5 equal 5 bracket के अंदर है 2x plus 1 इसे अंदर multiply करेंगे 3 इन दून से अलग अलग multiply होगा 3 और x को multiply करेंगे तो 3x होगा और 3 द्रजा 9 होगा 5 to 10x plus 5 विल्चर 5 plus का 5 दर लेंगे तो minus का होगा plus का 3 दर लेंगे तो minus का होगा इसे add करेंगे minus 14 क्योंकि आपको बता है minus minus addition assign greater number 10x में से 3x किया बच्चा 7x x इसकाट्टू होगा minus 14 upon 7 यानि 2 x इसकाट्टू होगा minus 2 अब आपका इसका सेकिंड पार्ट है 3 5x माइनस 7 plus 2 9x माइनस 11 equal 4 8x माइनस 7 minus 11 देखें इस कोशन को हम कैसे करेंगे ठेके? क्या करेंगे? पहले इस 3 को multiply कर लेंगे अंदर 35 जब फिफ्टी नेक्स 37 जब नमबर प्रेके के बीच में कोई साहिन नहीं होता इत्मीन वोस का मॉटेपल है 29 जब फिफ्टी नेक्स और 18x को अड़ करेंगे 85 थर्टी का 3 केरे 1 1 और 1, 2 और 1, 3 33 x माइनस की 21 और माइनस का 22 दुनों माइनस के हैं अड़ हो जाएंगे 2 प्लेस 1, 3 2 और 2, 4 एक्वल 32 x ऐसे ये दुनों नमबर माइनस के हैं आड़ करेंगे 1 और 8 9 2 और 1, 3 139 अब क्या करेंगे x पहले नमबर एक साइट ले चाहेंगे ये प्लस का एदर जाके माइनस का हो साएगा माइनस 139 ऐसे ये माइनस का 43 है बिटाईए माइनस का 43 इदर जाके प्लस का 43 हो जाएगा 33 मेंसे 32 के बचा एक्स 9 मेंसे 3 गया बचा 6 12 मेंसे 9 मेंसे 3 के बचा 6 13 मेंसे 4 के बचा 9 माइनस का नमबर बढ़ा है इसलिए आंसर माइनस का आएगा अब इसका हम थाड़ पार दिखते हैं 2x-3 ब्रेकेट में है 1 plus 1 इक्वल 5x-7 2x ऐसे इस 3 को दोनों के साथ में मॉटिप्लाय करेंगे ठेक है 3x plus minus minus 3 बंचा 3 5x-7 3x में से 2x को सब्टेक करेंगे चोकि plus minus सब्टेक्शन होता है साइन गेटर दंबर minus का x कचेगा minus 3 is equal to 5x-7 अब क्या करेंगे इस minus का x उदर ले जाएंगे और minus का 7 इधर ले जाएंगे minus का 7 इधर आके plus का हो गया minus का x इकोल साइन के दूसी साइट जाएगा plus का हो गया 7 में से 3 गया बचा 4 5x plus x is 6x x इसका 2 हो गया 4 upon 6 2 से cancel हो रहा है cancel कर लेंगे x की विल्दे हो गया 2 upon 3 यह आपका answer अब हम देखें इसका 4 part देखें 4 part क्या है इसका 4 part है 5 x minus 4 minus 2 x minus 9 plus 5 x plus 6 equal 0 क्या करेंगे 5 inside multiply करेंगे 5 x minus 5 for 20 minus 2 x minus minus plus 2 minus 18 plus 5 x plus 5 6 30 equal 0 अब देखें 5 x और 5 x कितने हो गया 10 x minus 2 x या आप x वाले एक साथ रखेंगे ठीक है और नमबर एक साथ रखेंगे minus 20 plus 18 plus 30 equal 0 देखें यह हो गया 10 10 में से टो गया 8 x ठीक है आप देखें आगे यह हो गया आपका 8 x आप इससे solve ठीक है देखें 30 में से minus 20 किया तो बचा 10 10 plus 18 is 28 equal 0 8 x is got to minus 28 x is got to minus 28 upon 8 फिसले चींजे पूरा पुश्यन 5 दो दो से मुटिप्लाइ करेंगे 5 x 5 आप जा 20 minus 2 x minus minus plus 2 9 जा 18 5 x 5 6 जा 30 equal 0 x यहा है यहा है यहा है यहा है x पले एक साथ लिए नमपर एक साथ लिए 5 आप 5 10 में से 2 गया 8 18 18 30 में से minus का 20 गया plus का 10 plus 18 is 28 plus का 28 गया गया है minus का 8 दिवाइद में कट कर लेते हैं ठीक है इसको कट कर लेते हैं हम लोग माइनस साइन का है देखिए इसे हमने कट कर आप ले 2 से 2 दिज़ा 4 2 14 जा 28 फिर हमने 4 को 2 से कट कर आ 2 दिज़ा 4 2 7 जा 48 7 अपन 2 इसे हमने mixed structure में लिख लिए है आपका फर्स कोर्षन complete हो गया ठीक है एक पार देखिए सेकिंद का फर्स पार देखिए 1.2 एक्स प्लस 5.3 एक्वल 7 एक्स minus 3.7 ठीक है अब देखिए इस question का हम कैसे करेंगे क्या करेंगे 1.1 सबसे पहले 5.3 ऐसे रखते हैं इस minus का 3.7 इदर ले जाएंगे तो प्लस का हो जाएगा 3.7 7 एक्स प्लस वाला नमबर इदर जाके minus का हो जाएगा अब देखिए क्या करेंगे 7 में से 1.2 को minus करेंगे तो कैसे minus हो यह होगा 10 यह रह गया 6 10 में से 2 गया 8 6 में से बन गया 5 decimal अपनी जगे इससे एक्स करेंगे 5 प्लस 3 3 प्लस 7 तेंट अब देखिए 1 3 और 5 यह प्लस 1 9 इस गत्तू 5.8 X X इस गत्तू 9.0 और 5.8 क्या करेंगे क्वाइंट से क्वाइंट को हटा आप हम इसको कट कर लेते हैं 2 सी 2 4 जा 2 5 सा 2 2 जा 2 9 जा X की वल्यों होगे 45.29 यह आपका अज़र होगे आप इसका सेकंड प्लस्टन है आप 0.16 5 X माइनस 2 एक्वाल 0.4 X प्लस 7 क्या करेंगे इसको अंदर मॉटिप्लाइ करेंगे 16 5.8 2 के बाद दसिमार X माइनस 16 तूजर 32 2 के बाद दसिमार लगिवा फिर एक्वाल 0.4 X प्लस 7 आप क्या करेंगे X एक साइड ले जाएगे और नमबर एक साइड 0.8 X प्लस को अला नमबर इदर जाके माइनस होगा 0.8 से 40 X लिख सकते डेसिमल के पिछे की डेजिट को बराबर कर सकते और ऐसे भी 0.4 X भी लिख सकते 7 माइनस का नमबर इदर आके जो जाएगा 0.80 X से प्लस बला नमबर इदर लेंगे इतना होगा डेसिमल के पीछे की डेजिट को पूरा कर सकते 0 लगा सकते नहीं लगाएंगे तो गुदो पाबलम नहीं है 7 X से माइनस का नमबर इदर आके प्लस हो जाएगा अब देखे इसको सब्टेक करोंगे 0.80 में से 0.4 माइनस करते तो ऐसे लिखते डेसिमल के प्लेसेज पूरा कर लगते 0 1 में से 4 गया 4 नहीं हुआ 0.40 लिखो या 4 लिखो एक ही बात उत लिए इसे एड़ करेंगे 7.00 में से में 0.32 के जोड़ेंगे तो आप आजएगा 7.32 एक्स इस पर टू 7.32 अपॉन 0.40 पॉइंट लगा है इसलिए डारेक हड़ जाएगा चिके दो डिजिट उपर हैं और दो ही डिजिट नीचे हैं आप आप इसको कट करेंगे आप हम इसको कट कर लेते हैं 2 से 2.00 2.00 2.00 2.00 2.00 2.00 2.00 यह हो गया 1.80 3.10 10 से इसको डिवाइट करेंगे तो एक के बाद डासिमल आजएगा इदर से काउट परेंगे और गी हो जाएगा आपका आप साइट आप देखते हैं इसका फाट पाट 0.25 4y minus 3 0.55 minus 9 देखें इसे मुंटिप्लाइगे 25 के बाद डासिमल आजएगा 25 त्रिज़ा 75 दो के बाद डासिमल 0.5 5 minus 9 1 y मेंगे इस only y आप 1y भी गया सकते हूँ y भी गया सकते हूँ minus plus का नमपर अदर लेंगे तो minus का हो जाएगा ये minus का नमपर इदर जाके plus का हो जाएगा ठीक है किसे बाद समझ देज़ें इसको इन दोनों से multiply किया इससे असी उतारा ये y भी भी बाद नमपर अदर चला जाएगा minus का हो गया और ये minus बाद जाके plus का हो गया इस में से इसको कैसे सब्ट्रेक करेंगे 9.00 में से 0.75 को सब्ट्रेक करेंगे 10 हो जाएगा या 9 और या हो जाएगा 8 10 में से 5 क्या 5 9 में से 7 क्या 2 decimal 8 में से 0 हो गया 8 आपके आगया minus का 8.25 बड़ा नमपर minus का है इसलिए minus का बचेगा अब जब आप 1 में से 0.5 को माइनस करेंगे तो 0.5 ही आएगा y सब्ट्रों हो गया 8.25 अपके 0.5 अब 1 उपर लगाएगे 1 उपर पॉइंट हटाएगे 1 जिरो पड़ेगा चोकि 1 डिजिट है उपर पॉइंट हटाएगे तो नीचे दो डिजिट पड़ेगे चोकि 2 डिजिट है से नीचे 2 जिरो पड़ेगे 1 जिरो से 1 जिरो गैंसे 8.25 5.5 इंटू 10.5 से सब्ट कर लेते हैं जब 5 से सब्ट करेंगे तो आएगा 165 देखे 5 बन जा 5 ठेके 3 बचा 5 6 जा 5 5 जा 165.10 10 से डिवाइट करेंगे तो एक के बाद देसिमल आजाएगे और ही हो जाएगा अपा आएगा नेक्स इसका रिखे 4 पाट 2.25 2 जेट प्लस 8 5 जेट इसको 2 से मॉटिप्लाइ करेंगे ठेके देखे 2 को मॉटिप्लाइ करेंगे 2.25 से एग जेट प्लस 2.25 को मॉटिप्लाइ करेंगे 1 से इक्वाल है 5 जेट माइनस 3 ठेके अब देखे इदा वाला ऐसे होता है मॉटिप्लाइ करते है 2.5 जे 10 का सिफर करे 1 2.25 जे 4 और 1 जे 5 2.25 जे 4 दो के बगा जेगा आपका जैसर आप 8.6 को मॉटिप्लाइ करते है ठेके जब 8.6 को मॉटिप्लाइ करेंगे तो रिखी क्या एगा 8.5 जब 40 का सिफर करेंगे 4 8.2 जब 16 16 और 4 20 का सिफर करेंगे 2 8.2 जब 16 और 2 18 अब देखेंगे 18 एसरी माइनस का नमबर उड़ा जाके प्लस का होगा 5 जब ये प्लस का नमबर उड़ा जाके माइनस का हो जाएगा ये होगे आपका इनको आइड कर लेंगे 21 5 में से 4.5 को माइनस करेंगे तो रिखी क्या होगा ठेक है 10 ये से 5.5 जड़ प्लस का नमबर उड़ा जाके लेधे 21 0.5 पूरे कोश्चन को इपरी फिर से देखिए क्या करेंगे इसे पूरा कोश्चन फिर से सामस करेंगे आपकी पास कोश्चन है इतना ठेक है क्या करेंगे पहले इसको अंदर माटिप्लाइ करेंगे देख 2 5 जाट इसको इसको माटिप्लाइ करेंगे इसको इसको करेंगे, एक कलमे 5Z-3 को ऐसे ही 4, आप क्या करेंगे बिटेगे, 2 5Z-3 का सिफर करी 1, 2 2 जब 4, 1 5, 2 2 जब 4, 8 जब 4, 8 जब 4, 8 5 जब 4, 8 5 जब 4, 8 2 जब 16 और 420 का सिफर करी 2, 8 2 जब 16 और 2 18, यह ऐसे ही, माइनस का 3, 18 की साथ ले जाएंगे तो प्लस की 21 बन जाएगा, और यह प्लस का नमबर इधर जाके माइनस की जाएगा, 5.0 में से 4.5 को सब्टेक करेंगे, तो 4.5 जाएगा, इस 0 को लिखना ज़रूरी नहीं है, जब इच कट्टो, 21 upon 1.5, 21 upon 1.5, पॉइंट अड़ा के आप चुरू बड़ा सकते, 5.05, 5.4 जाएगा, पॉइंटी, 5.0 जाएगा, आंसर विखना, 43.